चन्दपध हापुड में राशन की उपभोकता सामगरी काला बजारी में बिखने के नित नए मामले सामने आ रहे हैं और राशन के गेहूं और चावल की खरित का अड़ा पक्का बाग बना है नए मामला थानह पुर्देहाद के गाउं सलाई का है जहां से काला बजारी में बिखने जा रहा राशन का चावल ग्रामिडों ने पकड़ कर पुलिस को सौब दिया राशन का ये चावल तांगे में लदा था जिसका मूल ले लाखो रुपे है पांगे में में ले टांगे में लेगाद के और में लेगादिए ओना रहाद के वी तड़ इसका मूल ये लोग्स अच्त है ताजी सब्जियों की काट घर बुलाएं बजार भाव पर सब्जिया पाएं देख भाई को कॉल करें एच सिक्स फाई जीरो सिक्स जीरो सेवन जीरो डबल थी पर नेरा नाम जी ओमकार है मुझसे नो कहीं कि दसकटा मेरे घहों के हैं और उंगे से छे बोरी रात अब कि लिए हैं खालिद देलर के पांद में चलागा सलाई से कौन देकाम के सलाई से हैं मैं तक भाड़े बार आ गाउं काठी खेड़ा के तांगा चालक ओमकार ने बताया कि वो ये चावल गाउं सलाई के एक राशन की दुकान से लेकर पकभाग मंडी के लिए चला था राशन डीलर ने गेहूं बता कर चावल को तांगे में लादा था और कहा था कि गेहूं देकर खल लानी है जब वो तांगा लेकर जा रहा था तो भीमनगर पलिस चौकी के पास कुछ लोगों ने उसे रोक लिया और पकड़ कर थाना हापुर्दे हाथ ले आए खाद्य आपुर्दी विवाग के अफसर मामले की जांच में जुटे हैं झाद्य विवाग के लेकर तो में जुटे हैं